दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है घरके नुस्के या घरेलू गुलाटी दोस्तों जिस नुसके के बारे में आज हम बाते कर रहे हैं बढ़ता महोल बढ़ता पुछीं और हमारे खाने में मिलावट के कारण आज इसक्राण कारण क्या है है हमारा सरीर तो नहीं बढ़ता लेकिन हमारे सरीर की चर्वी बढ़ने लगती है तो दोस्तों ये नुसका उसी से संबंदी थे थे कि कैसे हम कुछ दिनों के अंदर आसानी से घर पे मलने वाली चीजों से हमारे पेट की चर्वी कम कर सकते हैं दोस्तों जिन चीजों का आज मैं उप्योग कर रहा हम वो है हल्दी पाउडर, गरम पानी, सहद और यह है लेमन नीबू का जूस जिसे हम बोलते हैं दोस्तों आपको क्या करना है, कि जब आप सुबा उठते हैं तो आपको एक गलास गुन्गुने पानी में एक चमश सहद मिलाना है और एक चमश नीबू मिलाना है और उसको थोड़ा गोड देना है यदि आपकी पाचन की रिया या आपका काम करने का तरीका ज़्यादा है आप ज़्यादा एक ट्रोंग मेन है दिन भार एनरजी रिटिक काम करते हैं तो और आपको आपका ड्रिंग और पावर्फूल बनाना है तो आप इसमें आदा चमच हल्दी भी मिला सकते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूँ लेमंज जिसमें विटामिन A होता है और सहद हमारा एंटी ओक्सिजेंट और कार्बोहाइटर को कम करने का काम करता है यह सरीर का मेटरूलिजम भी बढ़ाता है हां दोस्तों सहद मेटरूलिजम बढ़ाने की ज्यादा केपरिसिटी होती है ज पूरी तरीके से आजमाए हुए होते हैं इनका कोई साइड एफेक्ट नहीं होता हां आप इनको यूज करके अपने सरीर में बदला और जरूर कर सकते हैं दोस्तों यह दि आपने अभी तक मेरे सेनल को सब्क्राइब नहीं किया तो नीचे सब्क्राइब का लाल बटन दब रहें तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाके मुझे जरूर कमेंट करें और मुझे जरूर पूछें इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत थैन्यवाद